वो लोग जो बैचलर्स का थीसिस लिख रहे हैं या मास्टर्स का थीसिस लिख रहे हैं या phd का थीसिस लिख रहे हैं, या वो लोग जो स्कॉलरशिप के लिए तगोदो कर रहे हैं, या फिर वो लोग जो रिसर्चर्स हैं, साइंसदान हैं, या फिर स्टूडेंट्स हैं जो पेपर पब्लिश करने की कोशिश कर रहे हैं, उनके लिए आज मैं एक कोर्स लेके आ रहा हूँ जहाँ पे छः माह हम लगातार scientific writing सीखने वाले हैं, वो भी ज़ीरो से एंड तक। और ये कोर्स आपको बहुत कुछ सिखाने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल और आज से हम scientific writing का छः माह का Mentorship प्रोग्राम स्टार्ट करने वाले हैं और इस Mentorship प्रोग्राम में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। ये Mentorship program basically scientific writing का है और इसमें आप छः माह लगातार मेरे साथ सीखेंगे पब्लिश कैसे करना है किसी पेपर को, किसी थीसिस को, किसी साइंटिफिक रिव्यू आर्टिकल को, नैरेटिव रिव्यू को या सिस्टमेटिक रिव्यू को। और ये छः माह का कोर्स है और ऑब्वियसली इस छः माह के कोर्स में आप बहुत कुछ सीखने वाले हैं। ये कोर्स मैं आपको codanics की वेबसाइट पे भी अपलोड करके दूंगा और साथ में यूट्यूब पे भी इसकी वीडियोस अपलोड होती जाएंगी। लेकिन ज़रा गौर से इस वीडियो को एंड तक देख लीजिएगा, फिर आपको समझ आ जाएगी कौन कौन सी चीज़ें आपको इस कोर्स में सीखने को मिलेगी। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल है, मैं सीईओ एंड फाउंडर हूँ codanics का। चलिए स्टार्ट करते हैं टाइम ज़ाया किए बिना। मैं कौन हूँ और क्यों आपको मेरे से scientific writing सीखनी चाहिए। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल है। मैंने रिसेंटली phd फिनिश की है अंडर मैरी स्कोल्डोस्का क्यूरी एक्शंस और मेरी डिग्री जो है वो इटली एंड जर्मनी दो कंट्रीज़ के थ्रू है और मुझे जो टाइटल मिला है that is doctor Europaeus, जिसका मतलब ये है कि मैं यूरोपियन किसी भी यूनिवर्सिटी के इक्वल डिग्री रखता हूँ। और मैंने अपना जो थीसिस डिफेंस है वो दो से ज़्यादा कंट्री के अंदर प्रेजेंट किया। मेरी डिग्री का टाइटल जो है डेटा science इन एग्रीकल्चर है। बेसिकली मैंने डेटा science, डेटा एनालिसिस और एग्रीकल्चर माइक्रोबायोलॉजी के ऊपर काम किया और मैं काफ़ी कंट्रीज़ में घूमा हूँ और मैंने अपनी रिसर्च को प्रेजेंट भी किया, जिसमें थाईलैंड, ताइवान, U K, U K, U S A, U K कह रहा हूँ, U S A, U K, Belgium, Austria, Germany, Italy, France, Netherland and Thailand, Taiwan और ऑब्वियसली pakistan से भी। मैं करंटली वर्क कर रहा हूँ as a post doc in Germany और मेरा जो काम है वो डेटा science और बायोइन्फॉर्मेटिशियन का काम है। बहुत ज़्यादा लोग जो हैं वो मुझे आ, मेरे एक कोर्स की वजह से जानते हैं जिसका नाम है पाइथन का चिल्ला। और इस पाइथन के चिल्ला को मैंने तकरीबन codanics पे 2021 या 22 के अंदर स्टार्ट किया था और वहाँ पे हमने 40 दिन के अंदर पाइथन का चिल्ला सीखा, जिसमें डेटा एनालिसिस मैंने सिखाया और फिर मैंने बहुत ज़्यादा कोर्सेज और भी अपलोड करना स्टार्ट कर दिए। हमारा codanics का यूट्यूब चैनल है जहाँ पे ये सारे कोर्सेज अपलोड हो रहे हैं और वहाँ पे आप देख सकते हैं कि पाइथन का चिल्ला बाबा अम्मार के साथ, फिर एक्सेल मैंने सिखाया, फिर पाइथन के साथ R, V S code, computer vision, deep learning, machine learning, data science, cloud computing, MySQL and many other courses are available and most of them are free of cost. Only one of them is not free of cost. Usually हम क्या करते हैं, हर कोर्स को फ्री ऑफ कॉस्ट कर देते हैं आफ्टर फ्यू डेज। लेकिन जब हमारी जूम की मीटिंग होती है तो most of the courses are a little bit paid, लेकिन ज़ाहिर बात है सारे के सारा कंटेंट यूट्यूब पे आप देख सकते हैं। मेरी जो गूगल स्कॉलर पे प्रोफाइल है वो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने तकरीबन अच्छे खासे आर्टिकल्स जो हैं वो पब्लिश कर दिए हुए हैं ऑलरेडी, और मेरा जो साइटेशन है वो 782 साइटेड, अ, अ, पेपर्स हैं मेरे। 782 दफ़ा लोगों ने मुझे साइट किया है। एच इंडेक्स है और मेरे पास आई टेन इंडेक्स 13 एंड 14 का है। If you don't know, no worries, इस कोर्स के अंदर आपको मैं सब कुछ सिखा दूंगा। अब क्वेश्चन आता है कि आपको इस कोर्स के लिए Register करना चाहिए या नहीं। तो पहली चीज़ तो ये है कि पहले 10 दिन ये कोर्स टोटली फ्री में आपको सिखाया जाएगा और सारी की सारी वीडियोस जो हैं वो यूट्यूब के हमारे चैनल codanics के ऊपर अपलोड होती जाएंगी। होपफुली आपने इस चैनल को सब्सक्राइब भी किया होगा, लाइक भी किया होगा हमारी इस वीडियो को और लोगों के साथ शेयर भी किया होगा। 10 दिन सीखने के बाद आप तब ही Register करवाएं अगर आपको लगता है कि आप 6 माह हमारे साथ ये scientific writing का कोर्स सीख सकते हैं। पहले 10 दिन सभी के लिए फ्री हैं, उसके बाद हम पेड क्लासेस का आगाज़ करेंगे। इन, इस कोर्स को मैं फ्री में क्यों नहीं रख सकता? Because there are many research projects जहाँ पे मुझे वन टू वन Mentorship भी देनी है और लोगों को ट्रेन भी करना है उनके फील्ड से रिलेटेड। तो सब कुछ हम अपलोड नहीं कर सकते because at the end we have to publish some articles out of this course, और अगर वो सारा कुछ ऑनलाइन होता रहा तो प्लेजरिज्म आने के ख़तरात होते हैं और लोग फिर वही टेक्स्ट को कॉपी करके पब्लिश कर सकते हैं। सो हम इस कोर्स को मिड मई 2025 के अंदर टोटली फ्री में अपलोड कर देंगे, बट अंटिल देन जो पेड कस्टमर्स होंगे हमारे या पेड जो हमारे स्टूडेंट्स होंगे उनके लिए ही ये कोर्स होगा। Otherwise first 10 days are totally free, जो आपको टेस्ट, अ, करने में हेल्प आउट करेंगे। सारी की सारी डिटेल जो है वो हमारे गूगल फॉर्म के अंदर मेंशन है, जो अभी इससे अगली स्लाइड के अंदर मैं आपको दिखाने वाला हूँ। और उस गूगल फॉर्म के अंदर हर एक चीज़ मेंशन है। आपका कोई भी क्वेश्चन है पहले उस गूगल फॉर्म को पढ़िएगा, फिर आप वापस आइएगा कि ये गूगल फॉर्म काम कर रहा है या नहीं कर रहा। और आपका कोई भी क्वेश्चन है then you can also write down in the comment section. By the way मैंने गूगल फॉर्म का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया हुआ है, and then you can register for this course if you want. Register करवाने के लिए आप, अ, पहले 10 दिन का जो हमारा लेक्चर्स है फ्री वाले वो भी सुन सकते हैं, लेकिन एक बात याद रखिएगा हमारे पास बहुत ही लिमिटेड सीट्स हैं, बहुत ज़्यादा रश नहीं हमने इस कोर्स में करना है। इस वजह से अगर आप क्यू आर कोड को स्कैन करेंगे या आप ये जो गूगल फॉर्म का लिंक मैंने यहाँ पे दिया हुआ है इसके ऊपर आप जाके क्लिक करेंगे या डिस्क्रिप्शन में जो मैंने लिंक दिया वहाँ पे क्लिक करेंगे, then you can register for this course. Okay जी, यहाँ तक तो आपको क्लियर हो गया कि ये कोर्स किस तरीके से Register करवाना है, मैं कौन हूँ और मैं क्यों पढ़ा रहा हूँ, किस वजह से ये सारे के सारा काम जो है वो चल रहा है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, which is very important, and that is what will we cover in this course. तो इस कोर्स के अंदर हम बहुत ज़्यादा चीज़ें कवर करने वाले हैं। कुछ चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। पहली बात तो ये है कि ये एक एब्सोल्यूट नेसेसिटी है of a student, researcher, scientist और अ कंटेंट राइटर, उसको ये सीखना बहुत ज़रूरी है। सो, सबसे पहले हम क्या करेंगे, लिटरेचर सर्च सीखेंगे यूजिंग टूल्स, फिर लिटरेचर रिव्यू हम करेंगे डिफरेंट चीज़ों का, और मैं बताऊंगा कौन-कौन से डेटाबेसेस आप यूज़ कर सकते हैं and how you can actually find the study gap. Then basics of scientific writing बिल्कुल जीरो से आपको सिखाने वाले हैं in English. And what is scientific writing ये हम देखेंगे, और scientific writing के कुछ एग्जाम्पल्स भी देखेंगे, और पेपर्स क्या होते हैं, research paper क्या होता है, रिव्यू आर्टिकल क्या होता है, रिव्यू आर्टिकल कितनी किस्म का होता है, एंड जर्नल क्या होते हैं, ये सारी की सारी चीज़ें हम इसमें देखने वाले हैं। Then you will learn use of search engines to find a study gap. Databases के थ्रू आप अपना स्टडी गैप फाइंड आउट करने के लिए हमारे साथ यहाँ पे ये वाला, अ, कोर्स करेंगे। And then making a layout of your thesis, अगर आप थीसिस लिख रहे हो तो लेआउट से स्टार्ट करके आपको थीसिस लिखने के तरीके भी बताए जाएंगे। review paper की लेआउट क्या होती है वो बताई जाएगी, review paper का प्लान बताया जाएगा, and use of A I tools to write papers and refine papers, इसके ऊपर हम बात करेंगे। ऑब्वियसली ए आई डिटेक्शन के रिमूवल के तरीके और प्लेजरिज्म को रिमूवल के तरीके भी हम यहाँ पे देखने वाले हैं। अभी रुके ज़रा, बहुत कुछ आ रहा है। इसके अलावा हम देखेंगे A I search engines and their uses, search engines and databases development, and then we will also use M S Excel for data analysis and data visualization. तो आपको इसी कोर्स के अंदर M S Excel proper way में ए टू जी सिखाया जाएगा, डेटा एनालिसिस, डेटा विजुअलाइजेशन और पब्लिकेशन रेडी फिगर्स को बनाने के लिए। And then you will also learn basics to advance use of Microsoft Word. हम इस कोर्स में माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में आपको मास्टर कर देंगे, because you have to write your thesis or your papers using Microsoft Word. Then the next thing is the art of scientific storytelling. ये हम आपको सिखाएंगे कि किस तरीके से आप सा-, अ, scientific storytelling कर सकते हैं। Then at the end of this section we will write a complete narrative review A to Z project. हम एक एक रिव्यू आर्टिकल लिखेंगे और मैं एक एग्जाम्पल ए टू Z लिख के आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से कोई भी रिव्यू आर्टिकल लिखा जाता है। ऑब्वियसली ये पहला सेक्शन होगा हमारा जिसके अंदर हम आपको डेटाबेस डेवलपमेंट, लिटरेचर रिव्यू और रिव्यू आर्टिकल तक सारी की सारी टेक्निक्स जो हैं वो सिखाएंगे। जब हमारा ये प्रोजेक्ट पहले डेढ़ माह में, दो माह में कंप्लीट हो जाएगा, then we will jump into the next part. Next part में हम क्या करने वाले हैं? नेक्स्ट पार्ट में हम कंप्लीट ट्रेनिंग आपको देंगे reference management tool like EndNote. EndNote पे हम फोकस ज़्यादा करेंगे because this is the tool which we are going to use throughout this course. फिर आपको ये बताया जाएगा सिस्टमेटिक रिव्यू क्या होता है, फिर आपको ये बताया जाएगा डेवलप आपने कैसे करना है किसी भी डेटा साइज, अ, डेटाबेस को for systematic review, and then आपको ये भी बताया जाएगा कि data analysis and figure design for systematic review किस तरीके से मैनेज करनी है। Not only that, you will be also taught how to finalize publication ready figures, basics of statistics plus interpretation of statistical results and figures. तो ये कुछ चीज़ें जो बेसिक ग्राफ्स के अंदर यूज़ होती हैं, स्टैटिस्टिकल टेस्ट यूज़ होते हैं माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के थ्रू और डिफरेंट अदर प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस के थ्रू मैं आपको डिफरेंट किस्म की पब्लिकेशन रेडी फिगर्स बनाना सिखाएंगे कि किस तरीके से कब आप कहते हैं कि now our figure is ready to be published. फिर उसके बाद आपको इसी कोर्स के अंदर आर प्रोग्रामिंग सिखाई जाएगी बेसिक एनालिसिस के लिए, पाइथन का बेसिक एनालिसिस बताया जाएगा डेटा विजुअलाइजेशन के लिए, देन आपको पावर बीआई और टैबलियो ये दोनों टूल सिखाए जाएंगे फॉर लर्निंग डेटा विजुअलाइजेशन, और आप उन, अ, फिगर्स को यूज़ करके अपनी, अ, जो पब्लिकेशन है उसमें लगा सकते हैं। अब यहाँ पे एक एडवांटेज ये है कि ये चार जो स्किल्स हैं, ये चार स्किल्स उन लोगों के लिए बहुत ज़रूरी हो जाएंगे जो स्कॉलरशिप को हंट कर रहे हैं। एक तो scientific writing वो सीख जाएंगे, और ये चार R, Python, Power BI and Tableau, ये चार सॉफ्टवेयर्स आप सीख जाएंगे which are very important other than Microsoft Excel and Microsoft Word. तो टोटल में छः सॉफ्टवेयर आप सीख जाएंगे। Then writing a complete systematic review, word to word training आपको दी जाएगी ए टू जी। हम एक प्रॉपर सिस्टमेटिक रिव्यू एक एग्जाम्पल के तौर पे लिखेंगे, वो सिस्टमेटिक रिव्यू मेरा अपना होगा। I will start writing from zero. आपको सिखाने के लिए उस रिव्यू आर्टिकल को इस तरीके से लिखा जाएगा कि मैं उसे बाद में पब्लिश भी कर सकूं। ऑब्वियसली वो जो रिव्यू आर्टिकल होगा मैं आपके सामने लिखूंगा, but at the end I will, uh, show you the process of publication as well. तो वो सिस्टमेटिक रिव्यू प्लस जो हमारा पिछला नैरेटिव रिव्यू था, दोनों को हम जर्नल में सबमिट भी करवाएंगे। And then we will also write example research paper project for basics to intermediate understanding. यही नहीं कि सिस्टमेटिक रिव्यू को पब्लिश करवाने के बाद आपको कहें कि ठीक है जी आपको आ गया सब कुछ, उसके बाद आपको research paper की एक एग्जाम्पल बताई जाएगी। research paper लिखना इतना आसान नहीं होता, उसके लिए आपको रिसर्च करनी पड़ती है प्राइमरी डेटा पे या सेकेंडरी डेटा पे। So we will take secondary data, जो लोगों का डेटा होता है या डिफरेंट डेटाबेसेस में होता है, और उस पर हम एक रिसर्च प्रोजेक्ट डिज़ाइन करेंगे। फिर इसके बाद हम क्या करने वाले हैं, अगला काम हमारा होगा how to find journals, how to prepare document list to submit our papers, and then we will also find how to write a cover letter to submit your paper. तो आपको ना सिर्फ पेपर writing में ट्रेन किया जाएगा, बल्कि आपको इस तरीके से ट्रेन किया जाएगा कि आप खुद से क्रॉसपॉन्ड भी करें अपने पेपर को सबमिशन के लिए। How to publish your papers, ये भी आपको बताया जाएगा। How to prepare a response letter as a corresponding author. जब कभी भी आप कोई अपना पेपर सबमिट करवाते हैं ना, उसके बाद क्या होता है, एक एडिटर होता है, एडिटर आगे रिव्यूअर्स को वो भेजता है, फिर साइंटिफिक कम्युनिटी में से लोग आपसे क्वेश्चन करते हैं कि ये क्यों लिखा है, ये क्यों लिखा है, ये क्यों लिखा है। फिर उसके रिस्पॉन्स में आपने तनकीदी या आप कह सकते हैं क्रिटिकल आंसर्स देने होते हैं कि हमने ये क्यों नहीं किया, फलां की चीज़ क्यों नहीं की, फलां चीज़ क्यों नहीं की, उसको बोलते हैं रिस्पॉन्स लेटर। वो भी आपको बनाना सिखाया जाएगा इन छः माह के, अ, पीरियड के दौरान, अगर हमें रिव्यू या रिस्पॉन्स लेटर आता है किसी पेपर का। Otherwise I will show you some examples कि हम किस तरीके से रिव्यू को रिस्पॉन्स, अ, रिव्यूअर्स को रिस्पॉन्स देते हैं। Then I will also tell you much more things, specially आपको ये बताया जाएगा कि आप किस तरीके से ए टू जी सारे के सारा प्रोजेक्ट डिज़ाइन करके उसको पब्लिश कर सकते हैं घर बैठे हुए। दुनिया में बहुत ज़्यादा डेटाबेस, डेटाबेसेस मौजूद हैं, डेटा भी इंतहा का मौजूद है। अगर आपको स्टोरी टेलिंग और writing का पता चल जाएगा then you can use a lot of techniques जिसके थ्रू आप अपने पेपर्स को स्टार्ट से एंड तक पब्लिश कर सकते हैं। अब यहाँ पे जो एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है टू बी नोटेड, वो ये है कि आपके पास इस वक्त डेटा मौजूद है, that would be a nice thing, क्योंकि आप फिर उस पर प्रैक्टिस कर सकते हैं राइट डाउन करने के लिए। अगर आपके पास कोई टॉपिक मौजूद है तो इस कोर्स के दौरान आप उस टॉपिक को ज़ीरो से एंड तक लेके जा सकते हैं। अगर आप phd कर रहे हैं तो अपने phd के टॉपिक के ऊपर नैरेटिव रिव्यू हमारे साथ साथ लिख सकते हैं, या आप सिस्टमेटिक रिव्यू लिख सकते हैं, प्लस आप अपना research paper भी लेके आ सकते हैं। आपको वन टू वन Mentorship भी दी जाएगी, यही नहीं कि सिर्फ आपको सिखा दिया जाए दैट्स इट, आपको वन टू वन Mentorship भी दी जाएगी इस प्रोग्राम के थ्रू। और हमारा सारे का सारा जो प्रोग्राम है वो हमारी वेबसाइट codanics डॉट कॉम के ऊपर लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम यानी कि एल एम एस सिस्टम के थ्रू अपलोड भी होगा, only for registered participant, not everybody, only for registered participants. तो ये जो आ, हमारा कोर्स है ये किसे अटेंड करना चाहिए? सबसे पहली चीज़ ये है कि ये कोर्स उन लोगों के लिए अटेंड अटेंड करना चाहिए जो इस वक्त बैचलर का थीसिस लिख रहे हैं, मास्टर का थीसिस लिख रहे हैं, या वो phd का थीसिस लिख रहे हैं, या उनके पास कोई पेपर है वो पब्लिश करवाना चाहते हैं, कोई पोस्ट डॉक वाले हैं वो उस पेपर को पब्लिश करवाना चाहते हैं, आप ए आई टूल्स को सीखना चाहते हैं एंड मच मोर। लेकिन रुके ज़रा, आपको कुछ और एग्जाम्पल्स देता हूँ। ऐसे स्टूडेंट्स जो मास्टर, एम फिल या phd कर रहे हैं, या पोस्ट डॉक कर रहे हैं जो बाहर स्कॉलरशिप्स पे बैठे हुए हैं, या रिसर्चर्स हैं जो pakistan के अंदर भी रिसर्च कर रहे हैं, या साइंटिस्ट हैं प्लस लेक्चरर्स और assistant professors, they are welcome as well. अगर आप किसी भी फेलोशिप, स्कॉलरशिप या फंडिंग के लिए अप्लाई करना चाह रहे हैं तो आपको साइंटिफिक रिसर्च आर्टिकल लिखना बहुत ज़रूरी है। And this course will help you a lot to actually publish your own articles. फिर इसके अलावा ये जो चार कैटेगरीज हैं ये हमारा मेन गोल है। अब आप सोच रहे होंगे कि आ, ऐसे कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं जो pakistan में बैठे हैं वही कर सकते हैं या पाकिस्तानी कर सकते हैं? नहीं, कोई भी दुनिया में जो hindi urdu ज़ुबान को समझता है, ज़बान को समझता है, they can actually enroll this course, enroll in this course. और at the end of this lecture मैं आपको रजिस्ट्रेशन प्रोसीजर दोबारा से बताने वाला हूँ, so don't worry about that. अच्छा, जो फील्ड है, मेजर फील्ड हमारे पास बायोलॉजी अगर आपके पास है तो ये कोर्स आपके लिए है। अप्लाइड साइंसेस कोई भी आप काम कर रहे हैं आपके लिए, इंजीनियरिंग कर रहे हैं आपके लिए, कोई भी साइंसेस का फील्ड है आपके लिए है, agriculture, plant sciences, microbiology, life science, natural science and many other who want to publish. तो टेक्निक्स और टिप्स सेम ही रहेंगे आप सबके लिए। एट द एंड आप अपने टॉपिक पे काम कर रहे होंगे, मैं एक एग्जाम्पल टॉपिक को लेके चल रहा हूँ, तो आप उन्हीं चीज़ों को रेप्लिकेट करते जाएंगे। At the end this course is actually for everyone who want to jump into scientific writing and research mentorship program. अच्छा जी, अब Register अगर आप करवाना चाहते हैं आज ही तो हमारे पास बहुत लिमिटेड सीट्स हैं, और अगर आप Register करवाने के लिए रेडी हैं आप नीचे कमेंट भी कर सकते हैं इस वीडियो के नीचे, और रजिस्ट्रेशन के लिए ये जो लिंक मैंने यहाँ पे दिया हुआ है, क्यू आर कोड दिया हुआ है, आप इसको स्कैन भी कर सकते हैं, और मैंने डिस्क्रिप्शन में भी ये रजिस्ट्रेशन का प्रोसीजर बता दिया हुआ है। मेरी आपसे रिक्वेस्ट ये है।
कि अगर आप इस कोर्स के लिए Register करवाना चाहते हैं ना, तो प्लीज़ अपना माइंडसेट पहले बना लें और मैंने डिस्क्रिप्शन में या ऊपर आई बटन के अंदर यहाँ पे करके मैंने आपको एक कंप्लीट scientific writing की ट्रेनिंग फ्री में करवाई हुई है, which you can access and you can learn about how scientific writing will help you to grow in your career. एक और वीडियो यहीं पे कॉर्नर पे आपको नजर आ रही होगी जिसमें पूरे का पूरा कोर्स मैंने दिया हुआ है एआई टूल्स का यूज़ हमारी scientific writing के अंदर। तो ये बेसिकली आपको पूरी की पूरी प्लेलिस्ट में बता रहा हूँ, मैंने डिस्क्रिप्शन में भी बता दी हुई है। आप अगर इनके ऊपर जाएंगे then you can learn in advance कि हम किस तरीके से आगे चल सकते हैं और इससे आपको ये भी पता चल जाएगा कि मेरा पढ़ाने का तरीका कैसा है। Last but not the least, जो हमारी फ़ीस स्ट्रक्चर है वो सारी की सारी गूगल फॉर्म्स के अंदर मैंने दी हुई है और इन गूगल फॉर्म्स के अंदर सारी की सारी डिटेल्स हैं। जो डिटेल वहाँ पे लिखी हुई हैं वही रहेंगी। अगर आप कहते हैं कि डिस्काउंट कर दें फीस में, मैंने ऑलरेडी काफ़ी डिस्काउंट कर दिया हुआ है and there are many other things जो आप उसी गूगल फॉर्म के अंदर पा सकते हैं। अगेन, पहले दस दिन ये कोर्स टोटली फ्री होगा, सभी के लिए फ्री होगा। दस दिन के बाद सिर्फ पेड क्लासेस होंगी और मजबूरी ये है मैं इनको लाइव इस वजह से नहीं कर सकता because we will actually disperse each and every topic and we will make teams और वो अपने अपने प्रोजेक्ट्स पे काम कर रहे होंगे और हमारी जूम मीटिंग होंगी। मैं ना तो लोगों की प्राइवेसी को हर्ट कर सकता हूँ कि उनकी प्राइवेट चीज़ों को, उनके चेहरों को आपके सामने लाऊं या उनकी आवाज़ों को, इस वजह से मुझे इसको पेड रखना है और प्राइवेट रखना है। Otherwise I could have uploaded all the courses on YouTube. अपना ख्याल रखें। अगर आप इस कोर्स के लिए एक्साइटेड हैं तो write down in the comment section and see you in the next lecture. Take care. अल्लाह हाफिज़।